Hey guys, welcome back to Power Drag. आप में से हर कोई जानता है आज की डेट में इंडियन मार्केट के अंदर किया एक बहुत बड़ा नाम बन चुका है। जिस गाड़ी ने इंडियन मार्केट के अंदर आते ही अपना नाम ऐसा मशहूर करा है, मैं कह सकता हूं कि आज की डेट में इतना टफ कंपटीशन होने के बावजूद भी किया की गाड़ियों को बिक पाना या फिर किया को अपनी गाड़ियां बेच पाना काफ़ी ज़्यादा मामूली सा लगने लगा है। क्योंकि देखो, किया ने उन चीज़ों के ऊपर अटैक करा है जिसके ऊपर इंडियंस मरते हैं, जैसे कि तगड़े लुक्स, दूसरा रीजनेबल प्राइस, तीसरा सबसे यूनिक फीचर्स और चौथा रोड प्रेजेंस, या फिर आप लोग कह सकते हैं कि एक जो हेड टर्नर कार जाती है वो एक चीज़ है। अब यहाँ पे इनके आप लोग सेल्टॉस देख लो, वो कितनी तगड़ी इंडियन मार्केट के अंदर आते ही बिकी थी, कितनी जल्दी उसने अपने एक लाख यूनिट्स को सेल कर लिया था। या फिर अब आप इनका दूसरा ज़बरदस्त बिकने वाला प्रोडक्ट सोनेट देख लो। एक्सपेक्टेशन यही है कि सोनेट जो है वो सेल्टॉस से भी कई हज़ार गुना ज़्यादा बढ़िया परफॉर्म कर रही है इंडियन मार्केट के अंदर और उसकी सेल्स फिगर बहुत ही जल्दी सेल्टॉस को क्रॉस भी कर देंगी। खैर, अब किया ने एक चीज़ के ऊपर तो फोकस कर लिया है कि इंडियन मार्केट के अंदर अगर अपनी गाड़ी उतारनी है तो किन चीज़ों के ऊपर उनको फर्स्ट प्रायोरिटी देनी है, जिसमें सबसे पहले आता है गाड़ी का रीजनेबल प्राइस, जिसमें कि आप लोगों को पता है कि भाई देखो सोनेट काफ़ी ठीक प्राइस के ऊपर आते हैं, मैं ना बहुत उसे महंगी कह सकता हूँ ना उसे बहुत सस्ती कह सकता हूँ। फिर देखो किया एक चीज़ और है, थोड़े से ना किया मतलब गाड़ी की कुछ ऐसी चीज़ों को हटाती है जिनके ऊपर किसी का कोई खास ध्यान नहीं जाता, उसके बदले एक तगड़ा फीचर ऐड कर देती है, जिस वजह से लोग उस गाड़ी को लेना काफ़ी ज़्यादा पसंद करने लग जाते हैं। फिलहाल आज इस वीडियो में आप लोगों को मैं किया की एक न्यू इलेक्ट्रिक गाड़ी हमारे इंडिया के अंदर लॉन्च होने वाली है उसके बारे में बताने वाला हूँ। आप लोग जानते ही होंगे कि किया जब भी कुछ करती है या फिर कुछ भी चीज़ अपने इंडिया के अंदर लॉन्च करती है तो किया का यही रहता है कि हाँ भाई हमारी गाड़ी के अंदर यूनिक चीज़ होनी चाहिए जिससे कि गाड़ी लॉन्च होते ही कस्टमर्स के दिल पे राज करे। तो देखो भाई, सबसे पहली चीज़ इस गाड़ी का नाम क्या होने वाला है, ये क्रॉसओवर इलेक्ट्रिक कार होगी, प्रॉपर इलेक्ट्रिक। फिलहाल तो इसका जो मतलब नाम है, कंसेप्ट नेम आप लोग कह सकते हैं, ई वी सिक्स के नाम से इसको जाना जा रहा है। कुछ इसके एक दो फोटोज़ वगैरह भी दिख रहे हैं जिसके अंदर हालांकि प्रॉपर गाड़ी तो नहीं नज़र आ रही है, आप लोग देख के काफ़ी हद तक आइडिया लगा सकते हैं कि हाँ इस टाइप की गाड़ी आपको देखने के लिए मिलने वाली है। सबसे पहले अगर मैं इस गाड़ी के प्लेटफॉर्म की बात करूं तो ये गाड़ी ई जी एम पी प्लेटफॉर्म के ऊपर बेस्ड रहने वाली है। E G M P means electric global modular platform. Basically इस प्लेटफॉर्म के ऊपर किया और ह्युंडई अपनी ELECTRIC CARS को बनाते हैं और इंडिया के अंदर ये दोनों कंपनियां बहुत ही जल्दी अपनी ELECTRIC CARS को उतारने वाली हैं। इस गाड़ी की अगर launch date की बात करी जाए तो 15 मार्च 2021 आने वाले कुछ दिनों में इस गाड़ी को किया ग्लोबली अनवील और लॉन्च करने वाला है। तो आप लोग आइडिया लगा के चल सकते हैं कि इंडिया के अंदर भी ये गाड़ी 2021 के आखिर तक आप लोगों को देखने के लिए मिल जाएगी। अभी इसके प्राइसिंग को लेकर कुछ कहा नहीं जा सकता, बस एक्सपेक्टेशन यही है कि ये गाड़ी आप लोगों को 10 लाख रुपए से लेकर 15-16 लाख रुपए तक देखने के लिए इंडिया के अंदर मिल सकती है। ये सिर्फ एक्सपेक्टेड प्राइस है, कंफर्म कुछ भी नहीं है प्राइस को लेकर स्पेशली।
अब अगर वहीं पे इस गाड़ी की अगर हम सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ के बारे में बात करें जो इसकी सबसे बड़ी हाईलाइट बन सकती है, जिस वजह से आप लोग इस गाड़ी की तरफ जाने का प्लान कर सकते हैं। देखो, अगर गाड़ी के अंदर कुछ यूनिक चीज़ होगी जब भी तो आप और पेट्रोल डीजल की गाड़ी या फिर और उस सेगमेंट में या उस प्राइस पॉइंट में आने वाली बढ़िया गाड़ी को छोड़कर इसकी तरफ जाएंगे। जैसे कि सबसे पहली चीज़, इस गाड़ी के अंदर इलेक्ट्रिक होने के बावजूद इसमें आपको किया सबसे ज़्यादा रेंज ऑफर करने वाला है। उम्मीद यह है कि इस गाड़ी के अंदर आप लोगों को 500 किलोमीटर से भी प्लस की रेंज एक सिंगल चार्ज पे मिल जाएगी, जो कि इसका सबसे बड़ा पॉजिटिव बनने वाला है। दूसरा, किया इसके अंदर प्रॉपर डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल देने वाली है और उसी के साथ इंफोटेनमेंट स्क्रीन 10.25 इंचेस की होगी, जो कि पूरी की पूरी एक सिंगल स्क्रीन के साथ आएगी, जो इसका एक बहुत बड़ा मतलब कह सकते हैं कि हम इंटीरियर को कूल बनाने वाला फीचर रहने वाला है। इस गाड़ी के अंदर आप लोगों को एक काफ़ी मस्त से डिज़ाइन का स्पॉइलर भी मिलेगा और उसी के साथ अगर मैं आप लोगों से इसकी फ्रंट की लाइट्स की बात करूं तो इस गाड़ी के अंदर जो आप लोगों को किया लाइट्स ऑफर करेगी, प्रॉपर आगे की या पीछे की जितनी भी लाइट्स होने वाली हैं सारी की सारी आपको एकदम एलईडी देखने के लिए मिल जाएंगी। अब अगर आप लोग इस गाड़ी को देखेंगे या फिर अगर आप लोग इसके थोड़े बहुत जो भी फ़ोटोज़ वगैरह हैं आप लोग इसमें थोड़ा बहुत देख के आइडिया लगा पाएंगे, तो इसके जो एरोडायनामिक्स हैं वो भी काफ़ी ज़्यादा शार्प हैं, काफ़ी ज़्यादा मतलब कह सकते हैं कि देखने में काफ़ी तगड़े हैं। बाकी कार के अंदर फीचर वाइज बात करी जाए तो टॉप एंड वेरिएंट में उम्मीद है लेदर अपॉल्स्ट्री और अब की बार किया इस गाड़ी के अंदर आप लोगों को पैनारोमिक सनरूफ भी देने वाला है। जिस चीज़ को थोड़ा लोग कहते हैं कि हाँ किया थोड़ा सनरूफ और बड़ा कर दे, तो काफ़ी लोग मतलब कहते हैं सेल्टॉस को लेकर कहते हैं कि 20-22 लाख रुपए का टॉप एंड वेरिएंट खरीदो और छोटी सी सनरूफ मिलती है, तो काफ़ी लोग इस बात को छोड़ते हुए भी क्रेटा की तरफ चले जाते हैं। तो इस बार इस टाइप की कोई भी छोटी मोटी गलती यहाँ पे किया नहीं करने वाला है। दूसरा, इस गाड़ी के ऊपर आप लोगों को किया का न्यू वाला जो लोगो आने वाला है वो देखने के लिए मिलेगा, जो कि देखने में अच्छा सा लग रहा है, बट अगर मैं भी करंट वाले से उसको कंपेयर करके बताऊं तो मुझे ऐसा नहीं लगता कि करंट वाले को चेंज करने की कोई ज़रूरत है। वो करंट वाला भी देखने में काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगता है। इसके अंदर आप लोगों को एंगुलर शेप में एलईडी हेडलैम्प्स देखने के लिए मिलेंगे और कर्वी बोनेट के ऊपर थोड़े से कैरेक्टरिस्टिक्स होंगे जो कि एरोडायनेमिक्स की तरह काम करेंगे, जिससे कि आपकी गाड़ी ईजिली एयर को कट करके आगे की तरफ जा सकेगी। एक इस गाड़ी के अंदर ऐसा इतना तगड़ा फीचर आने वाला है, इंडियन वेरिएंट में अगर आया तो बहुत ही ज़बरदस्त फीचर हो जाएगा। आप लोगों को पता होगा कि टेस्ला की कार्स के अंदर आपको ADAS technology मिलती है, it means advance driver assistant system, जिसमें कि आप लोगों को गाड़ी को नहीं चलाना होता, वो ऑटोमेटिकली आगे के फ्रंट सेंसर्स की हेल्प से अपने आप चलती रहती है, अपने आप आसपास का आइडिया लगा के ऑटोमेटिकली ड्राइव भी करती है, स्टीयरिंग भी रोटेट करती है, तो ओवरऑल सारा काम गाड़ी अपने हिसाब से करती रहती है। अगर ये फीचर इंडिया के अंदर आ जाता है तो भाई इस गाड़ी की सबसे बड़ी मेजर हाईलाइट ही ये फीचर बन सकता है। दूसरा, अगर इसके अंदर और थोड़े से फीचर्स की बात करी जाए तो कार में आपको एडेप्टिव क्रूज कंट्रोल देखने के लिए मिलेगा, 360 डिग्री एक camera, heads up display, lane keep watching assistance, autonomous emergency braking. It means ये होता है कि अगर आपकी गाड़ी चल रही है आगे, अगर एकदम से कोई बंदे ने पैनिक ब्रेकिंग करी, आपका ध्यान कहीं और है या फिर कुछ भी है, तो गाड़ी के जो फ्रंट पार्किंग सेंसर है वो ऑटोमेटिकली सेंस कर लेते हैं डिस्टेंस को और ब्रेक्स को अपने आप ही अप्लाई कर देते हैं। तो वो एक काफ़ी बढ़िया एक सेफ्टी फीचर मुझे काफ़ी मस्त लगता है, जो कि एक बहुत ज़रूरी है। और किया अपनी बहुत सारी गाड़ियों को इंडिया में लॉन्च करने का प्लान कर रहा है, तो उसके ऊपर मैं आप लोगों के लिए वीडियो बहुत ही जल्दी लेके आऊँगा। तो उसके लिए आप लोग चाहें तो Subscribe कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कि आपको बढ़िया वीडियो मिलेगी तो आप लोग Subscribe कर सकते हैं। बाकी अगर इसके अंदर नॉर्मल और फीचर्स की बात करी जाए तो आपको इसके अंदर किया का यूवो कनेक्टिविटी के सारे फीचर्स देखने के लिए मिल जाएंगे, जिसमें कि आप अपने मोबाइल फ़ोन से काफ़ी सारी चीज़ों को एक्सेस कर पाएंगे। और गाड़ी के अंदर आप लोगों को काफ़ी कूल सा एक स्पॉइलर भी देखने के लिए मिलेगा। 360 डिग्री कैमरा होने वाला है, रिवर्स पार्किंग सेंसर्स होंगे, फ्रंट पार्किंग सेंसर्स होंगे और गाड़ी के अंदर आपको हीटेड और वेंटिलेटेड वाली सीट्स भी मिलेंगी, जो कि किया सोनेट के अंदर भी कंपनी ऑफर करती है। बाकी इसके अंदर आप लोगों के कंफर्ट के रिगार्डिंग आपको एयर प्योरीफायर हो गया, या फिर एक्सपेक्ट करा जा रहा है कि रियर पैसेंजर्स के लिए शायद आप लोग एज अ एसेसरीज इसके अंदर आप लोग अलग से स्क्रीन भी लगवा सकते हैं। बट बट वो चीज़ मैं कंफर्म नहीं कह रहा हूँ कि इंडिया में आएगी या नहीं आएगी, बट ग्लोबली तो आपको ये सारी ज़बरदस्त चीज़ें देखने के लिए मिलने ही वाली हैं। तो आज आप लोग बताना कमेंट डाउन करके कि आपको आज की वीडियो धमाकेदार मस्त सी लगी है। लगी है तो एक लाइक कर देना, और अगर नहीं लगी है तो फिर बता देना क्या कमी पेशी रह गई। और बाकी जो इस गाड़ी के अंदर नॉर्मल बेसिक अभी चीज़ें जो पता चली हैं वो तो यही हैं। और इसके अंदर आप लोग फास्ट चार्जिंग और नॉर्मल एसी डीसी चार्जिंग जो होती है दोनों कर सकेंगे। और इसकी एक हाईलाइट इसकी चार्जिंग भी रहने वाली है। रूमर से पता चल रहा है कि ये गाड़ी बहुत ही जल्दी 35 से 40 मिनट के अंदर फुल चार्ज हो जाएगी। 70-80% भी नहीं, फुल मतलब 90-95% के आसपास की इसकी चार्जिंग एक बार में हो जाएगी, वो भी फास्ट चार्जर से। तो वो एक इसके अंदर काफ़ी बड़ा पॉजिटिव आपको मिल सकता है। एंड अब इस वीडियो को क्लोज़ करते हैं। अगर लगा हो इन्फॉर्मेटिव, थोड़ा बहुत भी काम का हो तो कर देना भाई लाइक, और अगर कुछ रह गया हो तो वो चीज़ आप लोग कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। तो जब तक के लिए बाय बाय, मिलेंगे फिर ऐसी किसी अमेजिंग वीडियो में।